Hey guys, welcome back to Rocketry Dreamers YouTube channel दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं हमारे Axiom 4 मिशन के बारे में वैसे आप सभी को पता ही है कि जो इसरो है वो उसका एक एस्टरोनॉट या वेमनॉट भेज रहा है Axiom 4 मिशन में जो आएसेस के लिए रवाना होने वाला है लग अक्टोबर महिने में वैल इसरो इसके लिए पांच ओन बोर्ड एक्स्परिमेंट्स प्लान किये हैं उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों इंडियन स्पेस रेसर्च और्गनाइजेशन की चेर्मन इस सुमनाथ ने शनिवार को इसी शनिवार पास्ट जो शनिवार हुआ था उसमें कहा था उन्होंने के इंटर्व्यू में आए गया वेल नासा और इसरो का जो ये मिशन है एक्जियों 4 उसमें जो हमारा एस्टरोंट्स जाएंगे वो कौन-कौन से जो पेलोड से या जो भी एक्स्पेरिमेंट आप कहलो वो करने वाले उनके बार में कुछ डेटिल बताई थी वेल भारत जो है वो दोहजर अठाइस प्लैन कर रहा है भारत के सबसे पहले हुमन स्पेस फ्लाइट के लिए और दोहजर अठाइस ही वो साल है जिस साल हम SCE 200 का फर्स्ट लाँज देखेंगे है दोहजर सताइस साल है वो वेल इस ओनलाइन इंट्रेक्शन के दोरान जो हमारे चेर में निश्रो थे उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ISS के लिए जो हमने मिशन प्लैन किया है एक्जियोम 4 उसमें हमारा एक गगनियातरी जाने वाला है और वो गगनियातरी कुछ पांच पेलोड लेक इसमाल कर रहा हो यहां भी मेरा मतलब है एक्सप्रिमेंट्स ना कि कोई हार्डवेर जैसे आप समझ रहे हो वेल हार्डवेर भी हो सकता है अभी हम शूर नहीं है क्या है वह एक्जेक्टली तो पांच एक्सप्रिमेंट्स होने वाले हैं ISS पर और उसके बाद जो इंटरनेस है कैसे क्या सारी चीजें करते हो एक्सप्रिमेंट्स वगरा कैसे करते हो और वो सब क्यूंकि यह पहली बार है जब कोई इंडियन बंदा इस रो भेज रहा है उसे मतलब इससे पहले राकेश शर्मा जी गये है अभी दूसरा है वैसे वह काफी सालों पहले हुआ था तब ह हमें यह भी सारी चीजे देखनी होगी कि launch से पहले और launch के बाद क्या-क्या चीजे होती है और वो उनको सीखनी भी है क्योंकि जैसे मैंने कहा कि हमरे पर्टिकलरली जो हमारे वैमनौट है वह पाइलिट होने वाले उस फ्लाइट के तो वह काफी खूब सुरत से चीज भी ह होगी हमारे लिए और गर्व की बात भी होने वाली है वेल यह जो लॉंच है यह लॉंच दो हज़र अठ्था इसके लिए प्लैन्ड है मतलब इंडिया की स्पेस फ्लाइट पहली और एक्जियों वेल का लॉंच की बात करें तो वो ऑक्टोबर में होने वाला इस साल तो हम काफी नजदीक है अब प्रक्षेपन से वैल काफी सारा नॉलेज अभी हमें लेना है आएसस और उसके वरकिंग से इंटरनेशनल क्रिव कैसे काम करता है वो सब हमें जानना है कैसे क्या कंड़क्ट होता है ये मिशन वो भी उन्हें हमारे वेमनॉट्स को सीखना है और उनको ट्रेंड करना है ऐसे कुछ अभी चीज़े काम चालू है और कुछ हमारे फाइनल मिशन भी अलेक चंद्रयान फोर विनस यह उनके लास्ट स्टेजेज में हैं अभी वो डिसकुशन स्टेज पर ही चल रहे लेकिन वो भी हमारे कुछ फाइनल ही मिशन से मतले फाइनल हो चुके वो लगबग और उनका भी हम लॉंच 28-29 तक देख सकते हैं वेल यह भी चीज़े काफी खुबसूरत सी होने वाली जब चल रहा है और विनस मिशन लॉंच होगा एक्जो प्लैनेट के लिए कि यह सारी जो चीज़े हैं वो मतलब इनकी जो मेडन फ्लाइट होती है वो लगबग सालों में होती है अभी इंडिया ने अभी तक उसकी मेडन फ्लाइट नहीं कि लेकिन जल्दी होगी वो तो भाईया मतलब गर्व महसूस करने वाली चीज़े सो हम सब उसी के लिए मैं तो उसी के लिए रुका हूं वेल अपके लगता है आप बताओ इस मिशन के बार में आपके थौट्स बताओ ज़रा कमेंट में वेल मैं हर बार आपको यही पूचता हूं कि आपके थौट्स बताओ लेकिन कोई करता नहीं प्लीज हो सके तो इस बार कर देना और सब्सक्रा इन्यवेज इस वीडियो को इतना ही रखते हैं इस वीडियो को मिलेंगे किसे और एक वीडियो में तब तक लिए जैहिंद वअन्हे-, आतरां